आज आपके लिए सोया चाप की रेसिपी लेके आई हूँ। बहुत ही बढ़िया घर पे बना के तैयार कर सकते हैं। घर में ही इतनी बढ़िया बनेगी कि बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। और ग्रेवी आप देख ही सकते हैं कितनी बढ़िया ग्रेवी बन के तैयार हुई है। ऐसे घर पे बनाइए, बहुत ही पसंद आएगी सबको। और देखिए टेक्सचर वाइज देखिए, कलर वाइज देखिए, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही यमी बन के तैयार होगी। घर पे जो सामान है उसी से ही। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने साढ़े सात सौ ग्राम चाप लिया हुआ है, सोया चाप है। इसकी इसको मैंने धो लिया था अच्छे से। इसकी स्टिक अलग कर लेते हैं। तो आप चाहें तो स्टिक के साथ ही बना सकते हैं, लेकिन मैं स्टिक अलग करके बना रही हूँ और इसको यहाँ पे इस तरीके से काट ले रही हूँ। आप कोई भी हिस्से में से काट सकते हैं। कढ़ाई में इसमें हम तेल डालेंगे क्योंकि हमें अब सोया चाप को फ्राई करना है। तो फ्राई करेंगे इसको, हाई हीट पे ही फ्राई कर लेंगे। तो फ्राई करने से क्या होगा, जो सोया चाप की जो ये परतें हैं ना अंदर की, वो खुल जाएंगी और जब हम इसको बनाएंगे ग्रेवी में तो अच्छे से ग्रेवी अंदर तक जाएगी। तो अभी मैं आपको दिखाती हूँ, देखिए कैसे ये फूल जाएंगी और बहुत ही बढ़िया से इनको फ्राई कर लेना है। तो देखिए कैसे सोया चाप जो है वो फूल गया, देखिए, और इसकी जो परतें हैं ना वो भी खुल चुकी हैं। तो निकाल लेते हैं इनको और इसी तरीके से बाकी की चाप को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो निकाल के इनको साइड में रख लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने लिया हुआ है तीन प्याज, जिनको स्लाइसेस में कट किया है और इनको अब डाल देंगे कढ़ाई में सारे प्याज को और इनको फ्राई करना है। हम बरिस्ता बना रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे फ्राई कर लेना है ब्राउन कलर में इसको हाई फ्लेम पे ही। तो फ्राई कर लेते हैं। देखिए इसका कलर चेंज होने तक इसको फ्राई करना है। प्याज यहाँ पे फ्राई हो गया है और इनको अब निकाल लेते हैं। इसमें डालेंगे देखिए पहले काजू, थोड़े से काजू यहाँ पे डाल लेते हैं और आठ से दस काजू लिया है वो डाल के इसको थोड़ा सा भूनेंगे और प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा तो फिर निकाल लेंगे। देखिए यहाँ पे जब प्याज फ्राई होने वाला हो ना तभी काजू डालना है, पहले नहीं डालेंगे, नहीं तो काजू जल जाएगा और उसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा। तो बस यहाँ पे इनको देखिए फ्राई करके मैंने जो है सारे प्याज को निकाल लेना है। ये देखिए इस तरीके से यहाँ सारे प्याज निकाल लिए, इनको ठंडा करके हम पीस लेंगे। अब एक बोल में हम दही ले रहे हैं, आधा कप के करीब दही लिया है मैंने यहाँ पे और यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा ही कप के करीब यहाँ पे मैं मलाई ले रही हूँ। घर पे जो दूध पे जमी मलाई है वही सेम है, आप क्रीम भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अब इसको मैरिनेट करूँगी। तो यहाँ पे अब एक चम्मच मैंने कसूरी मेथी डाल लिया है, इसके साथ एक चम्मच कश्मीरी मिर्च डालेंगे, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार और यहाँ पे डाल दूँगी मैं एक चम्मच गरम मसाला और दो चम्मच यहाँ पे हम ऑयल का डाल देंगे, तेल का डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये यहाँ पे हम चाप को जो है इसे मैरिनेट करेंगे। इससे जो है ना बहुत ही बढ़िया हमारी चाप बन के तैयार होगी। मैरिनेशन करने से क्या होता है कि चाप में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, मसाला अंदर तक चला जाता है। तो बस यहाँ पे अब देखिए मैं इसमें डाल दे रही हूँ सारे सोया चाप और इनको अच्छे से मिक्स कर लेना है। सारे मसाले जो हैं वो सोया चाप में अच्छे से अंदर तक अच्छे से चले जाने चाहिए। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और चम्मच से अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है तो मैं इसको हाथ से मिक्स करूँगी अच्छे तरीके से।
ताकि एक एक जो जो मसाला है ना वो एक एक सोया चाप में अच्छे से अंदर तक चले जाए। तो यहाँ पे इसको अच्छे से मिक्स करके इसको हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे और उसके बाद हम आगे की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर दिया मैंने, आप देख सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए दो टमाटर, लहसुन, प्याज, हरी मिर्च है। तो दो टमाटर, एक प्याज है और तीन हरी मिर्च है। थोड़ा सा मैंने लहसुन और अदरक लिया है। अब इनको पीस लेते हैं बारीक, एकदम बारीक पीस लिया मैंने और ये प्याज और काजू को भी पीस के बारीक कर लिया मैंने, इसको साइड रखते हैं। अब यहाँ पे कढ़ाई में मतलब चार बड़े चम्मच तेल है, इसमें मैंने जीरा आधा चम्मच और आधा चम्मच यहाँ पे काली मिर्च, दो छोटी इलायची, थोड़ा सा यहाँ पे दालचीनी, दो तेज़पत्ता डाल के यहाँ पे इसको अच्छे से भुनेंगे ताकि इसका जो अरोमा है ना वो तेल में अच्छे से आ जाए। अब यहाँ पे जो हमने टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची पीसा है ना, वो डाल के इसमें अच्छे से इसको मिक्स करना है। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर ले रही हूँ मैं। और मिक्स करने के बाद जब हम इसमें टमाटर डाले हैं तो उसके बाद ही हम नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार। तो एक चम्मच ही नमक डाल रही हूँ, नमक ध्यान से डालिएगा क्योंकि मैरिनेशन में भी हमने नमक डाल रखा है। तो एक चम्मच ही मैं इसमें डाल रही हूँ। मैरिनेशन दही में हुआ है, इतना जो नमक हम डाल रहे हैं वो एडजस्ट हो जाएगा। थोड़ा सा मैंने पकाया और देखिए टमाटर थोड़ा सा पक गया है। अब क्या करना है, यहाँ पे एक चौथाई चम्मच यहाँ पे हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और डेढ़ चम्मच यहाँ पे मैं मिर्ची पाउडर डालूँगी, तीखी वाली मिर्च, जो अगर आप कम ज़्यादा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच यहाँ पे मैं सब्ज़ी मसाला डाल रही हूँ और अच्छे से मिक्स करके इसको भूनना है। जब तक मसाले का कलर ना चेंज हो जाए और मसाले का जो तेल है वो ऊपर ना आ जाए तो अच्छे से भून लेते हैं इसको ढक के थोड़ी देर के लिए, ताकि मसाले में से तेल ऊपर आ गया है। देखिए यहाँ पे और जाली भी पड़नी शुरू हो गई है। अच्छे से मैंने मसाले को भून लिया था। अब यहाँ पे मिक्स कर लिया और इसके बाद जो हमने फ्राई करके आ, सोया चाप रखे हैं वो इसमें डालेंगे। तो इसमें डाल देते हैं, सारी सोया चाप इसमें डाल देनी है। ये देखिए यहाँ पे इसमें डाल देंगे और अच्छे से फिर इसको मिक्स करेंगे। कोई भी मैरिनेशन इसमें बचना नहीं चाहिए, अच्छे से सारा जो है मैरिनेशन वो ग्रेवी में चला जाना चाहिए, मसाले में चला जाना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया अच्छे से। ये देखिए अच्छे से मैंने इसको डाल दिया है और अच्छे से मिक्स करेंगे। मसाले के साथ अच्छे से मिक्स करना है, देखिए। और जैसे ही मैंने डाला इसमें, आप चाहे तो इसको ऐसे ही अच्छे से भून के और फिर खा सकते हैं स्टार्टर के तौर पे। तो यहाँ पे पहले मैंने इसको देखिए मिक्स कर लिया है और थोड़ा सा भूनेंगे इसको मसाले के साथ ना, थोड़ा सा भूनेंगे। और जो ग्रेवी में जो हमने जिसने मैरिनेशन किया था उसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया और फिर इसमें कढ़ाई में डाल दिया ताकि मसाला जो है वो जले नहीं। तो बस यहाँ पे मिक्स कर रही हूँ मैं और इसको ढक के भुनेंगे ताकि एक अच्छा सा कलर आ जाए और चाप भी इसमें अच्छे से भुन जाए। दस मिनट मैंने इसको लो फ्लेम पे भुना और बीच बीच में चलाती भी रही। कलर देखिए तेल ऊपर आ गया अच्छे से, कितना बढ़िया इसमें कलर आ चुका है। ये देखिए यहाँ पे।
तो चाहे तो आप इसको ऐसे ही खा सकते हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा इसको ग्रेवी वाला बनाना चाह रही हूँ तो थोड़ा सा पानी मैं इसमें और डालूँगी। लेकिन उससे पहले जो हमने प्याज और काजू का पेस्ट बना के तैयार किया था ना, वो अब डालेंगे। जब हम सोया आ, सोया चाप को मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे ना, उसके बाद हम डालेंगे इसको और इसमें अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि ये हमने देखिए इसको अच्छे से पका के ही फिर पीसा है, तो ये पका ही हुआ है। तो अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इसको, ताकि ये भी अच्छे से मिल जाए सारी सब्ज़ी में। तो यहाँ पे मिक्स करने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल के फिर से पकाएंगे, क्योंकि देखिए कितना गाढ़ा हो गया है यहाँ पे सोया चाप। तो मैं यहाँ पे इसमें थोड़ा पानी डाल रही हूँ। आप ग्रेवी अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। ऐसे ये लटपटी रहती है सब्ज़ी, तो मैं उसी हिसाब से यहाँ पे पानी डाल रही हूँ। तो बस यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लिया मैं और इसको ढक के पकने देंगे। तो ढक के पका लेते हैं। थोड़ा पानी सब मैं इसमें और डालूँगी, मेरे को थोड़ा सा ग्रेवी गाढ़ा लग रहा है। तो यहाँ पे फिर से मिक्स किया मैंने और ढक के पका लेंगे और सब्ज़ी फिर हमारी यहाँ पे बन के तैयार हो जाएगी। तो बहुत ही बढ़िया इसमें देखिए कलर आ जाएगा अभी थोड़ी देर में ही। जैसे हम इसको ढक के इसको छः सात मिनट के लिए पकाएंगे ना, तो एक बार इसको हाई फ्लेम पे बॉयल आने तक इसको पकाइए, उसके बाद फिर इसको धीमा कर देंगे ताकि कलर अच्छा सा आ जाए। देखिए कलर कितना बढ़िया आ गया है। तो इसमें डाल दे रही हूँ मैं अब कसूरी मेथी, पिसी हुई कसूरी मेथी थी एक चम्मच वो डाला और उसमें से फ्रेश धनिया हम डाल दे रहे हैं। फिर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे मिक्स करके इसको बंद करके फिर हम पाँच मिनट के लिए इसको पकाएंगे, उसके बाद बंद कर देंगे। और सब्ज़ी हमारी देखिए बन के तैयार हो चुकी है। तो इसको गर्मा गर्म सर्व कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे सब्ज़ी बन के तैयार है, मैंने इसको बंद कर दिया गैस को और यहाँ पे सर्व कर रही हूँ। तो देखिए कलर कितना बढ़िया आया है, टेक्सचर वाइज कलर वाइज बहुत बढ़िया, बहुत यमी बन के जो है सोया चाप बन के तैयार हुआ है। घर पे बनाइए, बहुत ही सबको पसंद आएगा। लेकिन सोया चाप जो है वो बढ़िया होनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं इसको देखिए बना के तैयार कर चुकी हूँ। नान के साथ, रोटी के साथ, चाहे चावल के साथ खाइए, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुआ है और आपको बहुत ही पसंद आएगा। और अगर आप इस तरीके से बनाते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then बाय।